आज हम आपके लिए लेकर आएं आउले का चार जो कभी नहीं खराब होगा और यह सालो साल तक चलेगा आप इसे एक बार सीजन में बना के रख लेंगे और बिना सीजन में भी आप इसे खा सकते हैं आराम से इसे बनाना बहुत ही आसान है एक से दो दिन का टाइम लगता है कर सकते होर आप इसे सालो साल तक रख कर भी खा सकते है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यहां पर हमने लिया तीन से 4 गेजी आउला अच्छे से धूलक लिया हमने अब हम यहां पर इसे कुकर्दEr करेंगी कुकर्दर में सारे आउलो को डालने के अब हम इसमें एक सीटी लगा लेंगे या फिर आप इसे खुले में 10 मिनट बॉयल कर सकते हैं तो यहां पर हमने एक सीटी लगा लिए और आप देख सकते हैं आउले की जो लेयर से अपने आप यहां पर अलग हो रही है तो हमारा जो आउला एकदम परफेक्ट तरीके से यहा को अलग कर लिया है अब हम इसे धूप में रखेंगे सूखने के लिए जिससे इसका जो एस्ट्रा पानी है वो सूख चाया अच्छे से और यह आउला काफी दिन तक चलेगा जब आप इसका अचार बना के रखेंगे तो इसलिए यहां पर इसे धूप में सुखाना जरूर जरूरल साथ करें दे बना के लिए तो अभी ठंदी में हलके धूप हो रही है आप इसे एक दिन पूरा दूप दिखा सकते हैं तो हमने यहां पर एक दिन पूरा धूप दिखाया है और आवले का जो पानी है वह अच्छे से सूख चुका है आवले हलके हलके ड्राई हो चमच मेथी मेथी जादा आइड नहीं करना है इससे हलका तीखा टेस्ट आने लगता है फिर यहां पर एड़ करेंगे तीन से चार चमच हम सरसो सरसो बहुत इंपोर्टेंट है इससे काफी अच्छा फ्लेवर टेस्ट आता है दो चमच यहां पर साबुत धनिया एड़ करेंगे दो चमच यहां पर सौफ एड़ करेंगे फिर यहां पर एक चमच हम अजवाइन एड़ करेंगे और एक चमच यहां पर हम कलोजे एड़ करेंगे जिसने मंग्रेल मैंसा भी बोलते हैं और कलर भी इसका हलका सा चेंज हो जाएगा तो आप देख सकते हैं यहां पर जो है हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं और पहले से इसका कलर थोड़ा डार्क हो चुका है इसमें अच्छे सी खुस्बी भी आ रही है अब हम इसका यहां पर पेस्ट बना लेंगे मेथी दाना का तड़का लगाएंगे इससे काफी अच्छा टेस्ट आता है तो आप मेथी दाना का तड़का जरूर लगाएं अगर आप चाहें तो ही भी एट कर सकते हैं उसका फ्लेबर पसंद हो थोड़ा साम यहां पर करी पत्ता भी डाल रहें तड़के में अब यहां तीन से चार चमच बड़े हम लसुन का पेस्ट आइड करेंगे इसे हमने दरदरा पेस्ट बना लिया है तीखी के कोडिंग यहां पर हमने हरी मिर्च लिया है दो से तीन चमच दो चमच यहां पर हमने अद्रक का पेस्ट लिया है इन सारे मसालों को एक से दो मिनट अच्छ से अब हम यहां पर दो चम्मच कस्मेरी लाल में चैट करेंगे कलर के लिए क्योंकि इसमें तीखा पन नहीं होता है कलर काफी अच्छा लगेगा देखने में और एक चम्मच यहां पर हल्दी पाउडर रेट करेंगे इन सबको अच्छे से मिक्स करके पका लेना है मसालो को इसी टाइम हम यहां पर नमक भी एड़ करेंगे टेस्ट के कॉर्डिंग यहां पर हम नमक एड़ कर दे रहे हैं टेस्ट के कॉर्डिंग अब इन सारी इंग्रीडियन को अच्छे से यहां पर मिक्स कर लेंगे और हमारे तड़का मसाले वाला तयार हो चुका है अब हमने जो आउले शुखा करके रखा था उसे अब यहाँ पे एड़ करेंगे आउले को यहाँ पे एड़ कर देना है आप देख सकते हैं आउले में बिल्कुल भी मौश्चर नहीं है इसे हमने धूप में सुखा लिया था अगर आपके यहां तेज धूप है तो आप इसे 4-5 घंटे सुखा सकते हैं नहीं तो आप एक दिन इसे पूरा धूप में रहने दे दूसरे दिन इसका अचार बनाए तो यहां पे इस सारे आउलो को एड़ कर दिया है अब मसालो के साथ इसे mix कर लेना है और इसे 3-4 मिनट कम से कम हम यहां मसालो के साथ इसे पकाएंगे आउले को जिससे जो आउले में थोड़ा बहुत पानी हो अच्छे से सुख जा और मसालो के साथ आउला भी भून जाए अच्छे से तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो चुके हैं और एकदम अच्छा सा कलर भी आ चुका है आउले पे इसे हम मिक्स कर लेंगे एक बारी फिर यहाँ पे हम एट करेंगे जो हमने खड़े मसालों का पाउडर बना करके रखा था इसे यहाँ पे ए भून करके पक शुका है तो यहाँ पे अब ज्यादा टाइम नहीं लगेगा बस इसे आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक मिनट इसे अच्छे से पका लेना है जिसे जो हमारे साबूत मसाले हैं उनका फ्लेवर भी अच्छे से आना स्टार्ट हो जाए और हमारा आउला जो है बनकर तयार हो चुका है आप इसे एर टाइट कंटेनर जार में रख करके एक से दो साल आप इसे खा सकते हैं आराम से इंज्वाय कर सकते हैं तो यहाँ पर आउले का चार बनने के बाद हमने इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था तो अच्छे से एक्द नहीं रहना चाहिए अब हम यहाँ पर आउले के अचार को एड करेंगे जार में तो यहाँ पर रखने के बाद जार के उपर से हम यहाँ पर आउले के उपर से हलका सा नमक डाले के इसे धूप में रख देंगे दो से तीन घंटे और इसे हम उसके बाद खा सकते हैं आराम स घर पर अपने रख करके तो यहां पर आउला जो होता है खटा होता है और नमक भी थोड़ा बहुत खीशता है जैसे जैसे अचार पुराना होता है तो उपर से हमने नमक डाल दिया है इससे काफी दिन तक अच्छे से स्टोर होके रहेगा खराब भी नहीं होगा और नमक जो ह खाना इंजाय कर सकते हैं एक दिन बाद